कि नमस्का दोस्तों सब्सक्राइब सब्सक्राइब के लिए चेप्टर नुम्र फोर्टीन कर रहे तो इसमें अभी तक काफी सारे टॉपिक देख लिए सब कुछ देख लिए आज हम देखेंगे सत्ता का विकेंद रिकर और पंचायती राज का विकास में क्या युगदान र टॉपिक बच जाता है क्या चेत्रवाद और धर्म पिच्छता यह दो इंपॉर्टन टॉपिक इस चेप्टर में बच जाते हैं इसको भी हम देखेंगे इसके बाद यह आपका चेप्टर खतम हो जाएगा तो मैं सोचाओं कि यह दुखो काफी जादा हमने जो की पेपर ट तो चलो आज का पहला टॉपिक अपना देखते हैं क्या है हमारा पंचायती राज या सत्ता का विकेंदरी कर्ड तो इसको पंचायती राज कैसे आता है यह उसका कुछ बैक्ग्राउंड यहां में बताता है तो सुरू करने से पहले कुछ चीचे जो यहां पर नहीं दी लोगतंत को और मजबूत करने के लिए ग्राम पंचायत का गठन करें गा जिसको देखों नाइंटि फिप्टी नाइड में पहली बाग ट्राइक कि हा ग्राम पंचायत हम कहीं इस तरह की कोशित की और नाइंटी नाइंटी थी में जिसको जोकि इसको सम्मेधानिक दरजा दे दिया गया यानि कि constitution में इस तरह का प्रवधान कर दिया कि हमाई देश में जो कि हर गाउं में जो कि ग्राम पंचायत का भी गठन होगा उसके क्या क्या बाते होंगी कैसे उसका गठन हो वो सब सारे प्रवधान सम्मिधार में लिखिद हो गया थे 1993 में इस तरह से कुछ ग्राम पंचायत का जो कि हमारा यहां गठन होता है तो चड़ो सुरू करते हैं उम्मीर आपको तौपिक क्लियर होगा कि क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं देखो ग्राम पंचायत आपका काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सोसाइटी के परस्प्रेक् सुरू करते हैं अपना टॉपिक और यह एक चीज और जो आपका ग्राम पंचायत है न यह गांधियन आइडिया है गांदी जी करते हैं कि सच्चा लोगतंत्र वही है जो की केंद में बैटकर राज चलाने वाला ना होका बल्कि गाओं के परतेक ब्यक्ति जिसमें गाओं क यह कोटेशन काफी इंपोर्टेंट हो जाता है तो चलो अपना यह पुष्टक में जो चीज़ें दी हैं उसको अपढ़ना यहां से शुरू करते हैं तो बोला जा रहे हैं यहां पर लाइन टू पढ़ेंगे हमनों जैसकर कि हमारा जो सिरीज है चला है बोला जाए सवतंत् की बात यहां पर कहा जा रहा है सत्ता की विकेंद्री करड़ पर बल दिया गया जिससे निती निर्माड और राष्टी विकास में सभी की भागीदारी सुरूश्चित की जा सके तो बोला जा रहा कि भारत में समधाई विकास कार्करम की असफलता के बाद सत्ता के विकेंद्र करड़ की अधिक आवसकता महसूस की जाने लगी भारत की छेतरी विविद्टा एवं उन छेतरों की अपनी अलग समस्याओं के काड़ यह माने जाना लगा कि एक केंदरी नीती द्वारा सभी करने के लिए इस तरह के निती की आवसकता थी इस विजए से दुखो आपका जो पंचायती राज का गठन करने की बाद कही गई थी ठीक है तो इस तरह से यहां पर बात कही जा रही है कि आपका लोकल लेवर पर समस्या का समधान करने के लिए पंचायती राज को लोगतंत्र विकेंदी करड़ के रूप में देख सकते हैं जहां पर केंदरी सत्ता का अस्तांतर विविन छेतरी संस्थाओं को हो जाता है और वह लगबग स्वायत रहते हुए छेतरी नितियों यह विकास करने में समर्थ बन जाते हैं चलता है पंचाहिती राज का अब द बने वही है तो और जो की सतनतरता के बाद इसको समयधानिक दर्जा भी दे दिया गया है नाइटी नाइटी थी के समयधान में संसोधन करके तो यह जो हमारा पंचाहित ऐसा ने की कोई नया यह जो आतियासिक रूप से जो कि हमाने समाज में चला आ रहा है इस तरह की बात यहां पर बताई जा रही है सोतनतरता प्राप्ति के परशार भाद में लोक्ता अंत्रिक समाजिक व्योस्ता को अपनाए गया और गाउं के चवह मूखी विकास के उदेशे से 1950 से ग्रामरी विकास के कई कारिक्रम सुरूप कि इन कारिक्रमों के अपेच्छी सभलता उदेशान परियास के लिए निवार साधन के रूप में अपनाए जाए और इसके लिए नियोजन राज अस्ता जीया ब्लॉक और गाउं स्ता पर गाउंस्ता पर्यां जोकि बिकेंदरी किया जान गुटिक विक्टिकिया सबसे पहली बार लेकिन ये जो को सरकार का जो देखोगे उदासिंता इसके प्रतिराइज ज्या सब्सक्राइज जो प्रारम वह उतना सक्सेज नहीं था इसलिए महसूद किया गया कि उनीसों तिरान वे में इसको देखो त्यातरवे समिधान संस्था दोरा इसको समय दानी दर्जा देते गए इसको संगठी स्वरूप पदान करने के पर चाहिए एक दिर्ड कारेकारी संस् संस्था प्रवधान था पंचाहिती राज को लेकि यहां पर लोग देखते हैं तो बोला पहला पॉइंट है ग्राम सभा को पंचाहिती राज पढ़ाली का अधार माना गया जो राजिविधार मंडल दोरा सब्सक्राइब कार्यों अधिकारों का निश्पादन करे यानि प जितने वोटर है वो सभी किसमें ग्राम सभा के अंतर गताएंगे तो ग्राम सभा को जो ग्राम सभा है उसी को देखो पंचायत की जो की बांग दोर दे दी गई राजिविधार मंडल दोरा फिर और क्या प्रवधान किया गया आपका 73 मिंड में में तो बोला जड़े गाउ अब जिला अस्तर हो जरूरी नहीं इस तरह के प्रवधान किया गया तीनों अस्तर पर सदस्यों का चुनाव प्रतेच चुनेगी और प्रतेक अस्तर पर पंचायत का कारेकाल पांच और सब्सक्राइब कर दिया कितना पांच सालों के लिए और देखो इंपोर्टन बारत य उसने अनुस्वाइब के लिए सीटे आरचीत होंगी और कूल सीटो का एक त्याही महिलाओं के लिए भी सीटे आरचीत होंगी जिसमें देखो पिछरी जाती है जो आपका है सी पर दिद्ध कर देगा तो एक पन्चायतो के बात करता है यहां पर पर राजजास्व का कुछ वाग प्राप्त करने का अधिकार राज विधाम तैय करेगा यानि राज विधाम वंडल तैय करेगी पंचायत कि इस पर चुनाव कराने तो एक राज निर्वाचन आयोग का गठन किया जाएगा यानि एक राज निर्वाचन आयोगा जोकी पंचायतों के लेक्षन अगरा कंड़क्ट कराएगा तो इस तरह के कुछ आपके प्रवधान यहां पर हमने अगला टॉपिक हमां देखते क्या है इसमें ग्रामिड विकास में पंचायती राज की क्या भूमिकारी यह यहां पर हम लोग समस्ते हैं तो बोला जाए रहे उन्नी सो तिरान में इस से लेकर आज तक लगभा 28 हो गए ठीक है अपने कारेकाल में पंचायती राज ने सक्ति के विकेंद्री कर ग्रामिड अस्तर तक विश्थित करके लोगतंत को मजबूत किया है इसके माध्यम से परमप्रागत ग्रामिड सक्ति संग्रिशना में प्रिवतन आया है और उची जातियों का एक अधिकार कम जोर हुआ है जाती धर्म एवं परमप्रागत भावना संभव हुआ है निचले अस्तर की जातिया संख्यात्म सक्ति के अधार पर प्रभु जाती को चुनोती दे रही है और अपनी प्रश्थिति सुधार की दिशा में किया है यानि यहां पर करने मतलब जो आपका जाती ब्योस्था जो इंदम परमप्रागत सवाज में जो हाव पर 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 आशित है और अधिक आयू धर्म और जाती की उच्चता का महत्तों कम हुआ है ऐसा रामा रेड़ी का अंदर पदेश में अध्यान बताता है पर आपका परमप्रागत समाज था वहां पर जो अधिक आयू की लोग होते थे वही जो पंचाहिती राज वगर या तपी यह को की गाहों की जो सकती था उनी के हाथ में नहीं तो रहती थी या फिर एक विसीष्ट जाती के या विसीष्ट धर्म के लोगों के आपी नहीं लेकिन आज देखोगे इसके महत में जो की कमी हमको देखने को मिल रही है आपका पंचाहती राज की काड़ एसा रामार एड़ी जी का आंध्यपदिस का अध्यान वह बता रहा है फिर नेक्स्ट पर बोला जा रहा है कि ग्रामिड आर्थी विकास और स्रोतों को समुचित रहा है और साथ ही देखो बोला जारा यहां पर जहां पर देखोगे स्रम्दान और स्रोतों का यहां पर देखने को मिल रहा है साथ ही बोला जारा कि ग्रामिट भाद में राज नहीं तिक जागरुक्ता को उत्पन करके लोकतांत्रिक विकेंदी करण को सफल बराने और लोकतांत्रिक को मजबूत करने में भी इस संस्था की महतपुड भूमिका रही है यहां पर बात की जारी आप देखो इसके यह बोला प्रभू जातियों के कटपुतली बनी हुई है यानि कि आज भी देखो प्रभू जातियों के अधिन ही काम करते हुए नजर आती है इसके नकारतों में कि मुखेता आर्थिक दिश्टी से संपन और सिख्षित ब्यक्ति पंचायतों में अभीजन वर्क के रूप में उभरे हुए हैं ऐसा आपका रिपोर्ट इंडिया इंस्टिट्यूट आफ पॉब्लिक ऊपनियां 2006 बता रहा है लेकिन यह भले इस से गाउं में गुडबंदी और जाती संगर्षों में बिद्धि यानि आपका रजनी कोठाई को कोट कीजिएगा जब भी पंचायती राजने गाउं में एक नई गयर सरकारी नौकर शाही को जर्म दिया है और सत्ता लोलुपता को बढ़ाया है दो आज सत्ता की लालश है और बहुत जबगए क्या कर रहें दो लोगों को क्या करते दारू बाड़ते हैं पैसा बाड़ते हैं अब प्रती सकारात्मक उस्सा पैदा करने में पूर्टा सफन नहीं रहा ती एक उसके निगेटिव पॉयंट बटा ज़ले आपके पंचायती राज भी अश्था कि की सब्सक्राइब सब्सक्राइब और इसे लागू करना अनिवार बनाए गया परन्तों इसकी महत्रपूर कमी रही कि इन सरस्ताओं के सकती हस्ताइब का कार राज विधा मंडल पर छोड़ दिया गया और राज सरकारे अपने पंचायतों को प्रयाद सक्ति देने में से कत्राती पंचायतों के पास ज्यादा सक्ति है तो यह इसका इसकार से पंचायत राजे वह ज्यादा सफल नहीं पाया साथि तरह से यहां पर वसुली टेक्स वसुली तथा जिर्माना तक का अधिकार है लेकिन प्रयात नहीं है और नहीं वास्तविक भी ऐसा ब्रहमदत समा की पंचायते उची जाती है प्रभू जाती है और पुरुष्वर्ग सवतंत्रता प्रुवक कार नहीं करने दे रही है यानि कि दुखो जो एसे निम्र जाती की लोग है जो संख्या के अधा पर बहुत ज्याद है और वह संगठी तो के अपना प्रते देधी चुनली अपने ह बहुत स हमाड्रम जाती है करने दें दें इनके काम को हमेसा लढाउwoman करने द ticket पनके सिस्थम में काम नहीं कर पाया क्योंकि और वह समद्थिक विसमता और compete सत्मकता के झाल के दिमाने शात्यक्त से समाच caric है सब्सोति हैं बहुत ज्यादा है एक ही गवाँ में बहुत ज्यादा अमीर कोई आप इसको दो वक्त की रूटी नसीब नहीं होती है इसी वज़े से बोला जारा कि यह जो आपका पंचायती सिश्थम बहुत नहीं हो पार है ति नेक्स्ट पार जारे पंचायती राज अधिनियम में मध्यस सिश्थमारक इप परण आपसा के सदस्ट नहीं हो सकते हैं तो यह दल गत राजएती मजबूत है उसकी सता केंद में है के प्रतिनिदी को अपने समकच खड़ा होने देने के लिए तयार नहीं है यानि जो जनता दौर्ण प्रतिनिदी वह अपने सामने जो की टिकने नहीं देते उनकी बातों को यहां पर कही जारी है यहां पर किसी मान के चलो एक्स पार्टी की जो की सत्ता है राज्य में एक्स पार्टी के प्रतिनिदी है अब इसी ए राज में कोई गाउं है यहां पर देखो कोई वाई पार्टी से चुनाओं लड़ा था गराम अस्ता पर और वह चुनाओं जित गया है तो इनको पैसे कम करेंगे अगर इनून के पार्टी से कोई घ्रण पर चेंटा पर उसको ज्यादा पैसे में नहीं मिल पाया है यानि कि अशिच्छा हो जागता है कमी कार्ड जो को पंचाहिती राज को जो कि सब्ची सायोग नहीं मिल पाया है और साथ देखो राजनीति का अपरदी कर्ड़ भी कितना तीजिस हो रहा है इस वज़े से देखो जो आम जन है या फिर जो इमानदाल लोग है जो वह देखो इस वज़े से नहीं आपा रहा है और नेक्स्ट पर जाएक नेतित में गुड़ो और पर शिच्छड का अभाव भी संस्था का आज एक प्रक्ष यानि जो पंचाहिती राज के जो नेतित है यानि जो लीडर चुन लिए गए उनको पर शिच्छड कम मिल रहा है पर शिच् जो कि अच्छे सा काम नहीं कर पा रहा है साथ ही बोला जाए कि गौव में गुडबंदी के चलती यजनाओं की पंचाहिती आज संस्था को बाधित करता है यानि कि कोई ग्रामी रस्ता पर पर पंचाहित ग्रामी जो लीडर है या पी पंचा जो सरपंच है वह बताता है ज सफल नहीं होपा है साथ ही नेक्ट पॉइंट एवर ग्रीन वालर पॉइंट है अपप भरष्टा चाह गरीबी और अशिक्षा रसी आधा समझ्या है भी कई रूप में पंचाहिती राज की सफलता के मार्ग में बाधित रही है ति हमने काफी देखो देखो 10 पंचाहित का सफल नहीं होने पर क्या-क्या समझ्या है रही है उसका क्या कारड़ा है वह यहां पर आमने देखा और समझा अब देखो बता जाए कि उपरोक्त का उप्रोक्त का रोड़ों से पंचाहिती राज ब्योस्ता अपने 28 वर्सों के समयावधी में अपिछिद लच्यों की प्रा सब्सक्राइब कर रहे हैं कि पंचाहिती राज के परड़ाम अधिकांस्ता सकारात्मक रहे हैं समयधानिक दर्जात अथा समयभद चुनाओं दरा महिलाओं की भागिदारी और समाज के पिछड़े वर्गों का इस प्रक्राइब में अस्थान समाजिक न्याय की दिशा में एक महत्यपूर कदम साबीत हो यानि जो महिलाओं को का ससक्ती कड़ किया गया और जो प्रक्रिया में भाग लेने के लिए प्रोच रास्ता मिलाए यानि जो आपका लोगतंत्र का विकेंदी कड़ हुआ पंचाइदी राज के दरा इसके थुरू जो सत्ता है वह निम्न वर्ग यानि जमिनी अस्तर तक लोगों तक पहुँच सकी है स्लोगन है काम भी अपना यानि कि जो हमारा है उसमें काम कौन करेगा हम ही लोग करेंगा है और जो फ। लोगों में होगी और जो हमाएं गाओं के समस्य है उसका समाधान भी हम गाओं वाले ही मिलकर करेंगे ठीक है इसी उद्धेश से पंचायती राज के और बढ़ा दिया इस उद्धेश के करण तो देखो बोला जाएं यहां पर यह द भी इस वेश्था के निश्ची तोर पर क इसकी प्रवान इद्धर होना चाहिए कि को किया-क्या-क्या समस्या है और कैसे निदान क्या जा सकता है क्या क्या किया सकता है ठीक है तो यह काम करना पड़ेगा गाउं को पूर्ण इधार होना चाहिए सुधार के पक्ष में कि सरपंचों को अधिकार करतब्यों का प्रशिचर दिया जाए तता समय सवेपार इस पर चर्चा की जाए तो केंद्र और राज्य के कैग और पैक की तर्ज पर समीति का गठन किया जाए तो कि इसको ब्लाबर जोकी पंचाहिए राज के काम को समया चला जाए जैसे बंद करना चाहिए और पंचाहिए इसको रन करना चाहिए तो कि इसको रन करना चाहिए पंचाहिए के राज प्रशाष्णिक अधिकार की सकारात में भागेदारी को सुनश्चित किया जाए और तीनों अस्तरों में सामझ से बिठाने की भी प्रयास किया जा सकता है торовा को आदिक अधिक सिच्छ्ष के परशाद समाजिकिकृतियों जैसे अधिकाधिक सिच्छा के परशाद वारा दूर कर ग्राम्री करना चाहिए उनके अनिकारों के बारे में उनको बताना चाहिए चुनाई जो चुनाओं की प्रक्या उसको निस्पक्ष और सरल बनाया जाए इस तरह से कुछ शुजाओ दिए जारे जिससे आपको जो घ्रामी लोगतांतरीक है उसको मजबूत किया जा सकता है यह पर पंचा